अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my YouTube channel. In this video I will make the chicken bread. Chicken bread बनाने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आपको हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिले और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। हम पहले फ़र्स्ट ऑफ ऑल हम इसकी डो बनाते हैं। ऐड करेंगे 2 teaspoon salt, 3 teaspoon sugar, 1 pack of instant yeast और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। इसको अच्छी तरह से मिक्स करते हैं। हम हाफ कप मिल्क लेते हैं और थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड करेंगे और इसको गूंदते जाएंगे। हमने हल्का सा गर्म दूध लेना है और जब दूध हमारा मुकम्मल इस्तेमाल हो जाएगा इसके बाद हम पानी का इस्तेमाल करेंगे और हम उतना पानी लेंगे जितना हमारी डो बनाने के लिए मुनासिब होगा। डो को अच्छी तरह से गूंदेंगे और इसके बाद इसमें 2 से 3 खाने के चम्मच oil डालकर इसको फिर से दोबारा से गूंदेंगे। अच्छी तरह से गूंद लिया है। अब हम इसे 2 घंटे के लिए कवर करके रख देंगे। मैं इसे ओवन में रखूँगी क्योंकि उस जगह पे हवा ज़्यादा एंटर नहीं होती, इस वजह से मैंने इसे ओवन में रखा है, माइक्रोवेव में, पर चलाना नहीं है ओवन। एक पैन ले लें और उसमें 4 चम्मच खाने के चम्मच है तेल डालें और इसको मीडियम आग पर पकाना है। इस साइज़ की कटी हुई प्याज को हम इसके अंदर डालेंगे और इसे अच्छी तरह से पकाएंगे। प्याज को सिर्फ सोके करना है। इसको हमने सोके कर लिया है। अब हम इसके अंदर हरी मिर्च और लहसुन अदरक का जो पेस्ट बनाया उसको ऐड करके अच्छी तरह से पकाएंगे। पकाने के बाद हम इसके अंदर गोश्त डालेंगे और उसे अच्छी तरह से भूनेंगे।
हम इसमें 1 चाय का चम्मच जो है नमक डालेंगे, आधा चाय का चम्मच लाल मिर्चें, आधा चाय का चम्मच जो है हम दड़र मिर्च डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और पकाएंगे। डालने के बाद हमने उसे अच्छी तरह से पकाया है और अब हम इसके अंदर आधा चाय का चम्मच garam masala, 1/4 चम्मच काली मिर्ची डालेंगे और इनको भी अच्छी तरह से हिला लेंगे, मिक्स कर लेंगे और अच्छी तरह से पका लेंगे। अंदर 1 चाय का चम्मच soya sauce ऐड करूँगी। अगर आप चाहते हैं तो डाल भी सकते हैं, अगर आप नहीं चाहते तो नहीं डालें। 1 चाय का चम्मच vinegar यानी सिरका, 1 चाय का चम्मच जो है chilli sauce डालेंगे। अगर आपके घर में ये सारी चीज़ें मौजूद हैं तो आप इसे डाल लें, अगर आपके पास ये मौजूद नहीं है तो आप ऐसे करें, इसे ना डालें, आप वैसे ही पका लें और इसे अच्छी तरह से मिक्स करें और पकाएं। इसके अंदर हम शिमला मिर्च डाल लेते हैं जो कि एक छोटे साइज़ की काट के रखी हुई है और इसको डालने के बाद अच्छी तरह से पकाएंगे। डालने के बाद हमने इसे अच्छी तरह से पका लिया। अब हम इसे चम्मच के साथ छोटे छोटे टुकड़ों में कर लेंगे। अगर आप चाहें तो छोटे पहले ही ले लें ताकि आपको बाद में करने ना पड़े, पर मैंने बड़े ले लिए थे इसलिए मैं अब उनको छोटे पीसेस में कर रही हूँ।
इसके अंदर एक चुटकी ओरिगानो और एक चुटकी बेसिल डालेंगे। अगर आपके पास मौजूद हैं तो डाल लें, पर ये होता है कि अगर हम ये ऐड करते हैं तो इससे हमारा जो फ्लेवर है ना वो बहुत अच्छा आ जाता है, मतलब जायका बहुत अच्छा हो जाता है। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें और थोड़ा सा पका लें और फिर इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं क्योंकि ये बिल्कुल तैयार हो चुका है। हमने डो को देखते हैं जिसको रखे हुए 2 घंटे हो चुके हैं। ये देखिए कितनी नरम हो गई है हम और फूल चुकी है। हम इसको दोबारा से गूंदेंगे 5 मिनट के लिए। जो यीस्ट यूज़ किया आप उसको आधा किलो से 1 किलो के मैदे के अंदर डाल सकते हैं, पर मैंने आधा किलो मैदा लिया है। थोड़ा सा मैदा जो है वो फर्श पे छिड़क लेते हैं और उसके ऊपर अपने डो को रख के थोड़ा सा दोबारा गूंदते हैं। वो गूंदने के बाद हम इसको 2 बराबर हिस्सों में छुरी के साथ काट लेते हैं। अगर आप चाहें तो छोटे साइज़ का भी बना सकते हैं, पर मैं छोटा और बड़े साइज़ का दोनों बनाऊंगी। छोटे साइज़ का मेरे भाई बहुत चाहता था कि मैं उसके लिए छोटा बनाऊं, तो इसलिए मैंने उसके लिए छोटे बनाए हैं। आप अपने एक पेड़े को रखें, उसके ऊपर थोड़ा सा आटा डस्ट करें और उसके बाद आटा डालने के बाद आप जो है जैसे हम रोटी बनाते हैं उसके साथ इसको अच्छी तरह से बेल लीजिए। इसको इसी तरह बेलना है जिस तरह मैं बेलूँगी। हमने इसको लंबाई में बेलना है, गोलाई में नहीं बेलना। अब जो चिकन का मैंने पेस्ट तैयार किया है वो मैं इसके अंदर डालूँगी। अब इसकी साइडों पे हम कट लगा लेते हैं और जो एक्स्ट्रा बच जाएगा मैं उसको काट दूँगी सारे को। कट चुका है तो अब हम इसको फोल्ड करते हैं। हमने एक पट्टी के ऊपर दूसरी पट्टी को रखना है। पहले दाईं साइड की पट्टी लें, फिर उसके ऊपर बाईं साइड की पट्टी को रख दें। इसी तरह हमने सारे को करना है।
सारा फोल्ड करने के बाद जो एक्स्ट्रा पट्टियाँ रह गई थी उसको हम काट देते हैं और एक अंडा जो कि हम इसके ऊपर लगाएंगे उसे अच्छी तरह से बीट कर लें। मैंने इसे ट्रे में ट्रांसफ़र कर लिया और अब मैं ब्रश की मदद से अंडा इसके ऊपर लगाऊंगी, क्योंकि अगर मैं अंडा लगाऊंगी तो बहुत ही गोल्डिश सा और अच्छा सा नाइस कलर देगा। इसके ऊपर मैंने कलौंजी और तिल, ऑरिगानो और बेसल सारा कुछ डाला है। अगर आप चाहें तो एक एक चीज़ भी डाल सकते हैं, चाहे तो तिल डाल लें, चाहे तो आप कलौंजी डाल लें, चाहे तो आप ऑरिगानो डाल लें, चाहे बेसिल। ऑरिगानो और बेसिल जो है फ्लेवर अच्छा कर देते हैं, मतलब स्मेल अच्छी होती है। एक ढक्कन को पतीले में रख लें और उसके ऊपर अपनी ट्रे रखें और इसको कवर कर दें और 20 से 25 मिनट के लिए पकाएं। और अगर आप यूज़ कर रहे हैं माइक ओवन तो आप उसके अंदर प्री हीट कीजिए 180 डिग्री सेल्सियस पर और इसे 20 टू 25 मिनट के लिए बेक कीजिए। 15 मिनट के बाद ये कुछ इस तरह से लग रहा है और पूरे 25 मिनट के बाद ये बिल्कुल अच्छी तरह से पक गया। अब इसको निकाल लेते हैं और प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इसी तरह से मैंने ये छोटे भी बनाए हैं, बाकी डो जो मेरे पास रह गई थी एक पेड़ा, उसके मैंने टोटल 4 बनाए हैं। ये टेस्ट में बहुत ही ज़्यादा मज़े का था। अगर आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ज़रूर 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 ट्राई कीजिएगा। यह आपको और आपके फैमिली मेम्बर्स को बहुत पसंद आएगा। मैं आपको इसको काट के भी दिखा देती हूँ कि कितनी अच्छी तरह से पका है। ये देखें कितनी अच्छी तरह से फूल गया और बिल्कुल सही बना है, बहुत ही मज़े का है। आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा, मेरे कहने पर आप इसे ट्राई कर लीजिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और मुझे ऑफिशियल इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।